आज अचानक ही ये मन कर गिया क ही कही न कहीं ठोड़ा घूम के आ आया जाए। तो दिल्ली में घूमने के लिए ये वो जगा है पीछे पार्लेमिंट आप देखी रहे हैं और पार्लेमिंट के आजप्स का अरिया इरिया काफी अच्छा है थोड़ा घूमने के लिए। पीछे प्रधानमिंतरी ऑफिस है रच्छा मिंतराल है सारे मिनिष्ट्री और सारे कुछ यहां पर है आप देख सकते हैं शुशांत के बारे में क्या बता हूं मैं कि बार-बार जब यहां आता हूं कुछ थोड़ा सा मायूशी चाती है थोड़ा सा ऐसा निगेटिव लगता ह तो इस जगह पे आकर के मुझे ऐसा लगता है कि यहां से हमें एक सक्ति मिलती है एक पावर मिलती है और नई सक्ति के साथ कुछ नया करने का जोश मिलता है तो मैं बार बार इस जगह पे आता हूं और इस जगह को देखता हूं आपको मैं दिखाना चाहता हूं आज इस जगह पुरे देश से लोग आते हैं यहां पे और घूमते हैं लोगों का एक यह दिल्ली का एक अच्छा जगह है और यहां पे आकर के आप देखे कितना अच्छा नजा रहा है और यह वो जगह है जहां से हमारे सुशान के लिए कुछ फैसला आएगा यह वो शंसद है जहां पे बैठ करके चाहें तो कुछ भी हो सकता है देज की दिसा और दसा यहाँ से चलते रहती है बदलते रहती है मैं भी मेरा तो खेर यह एरिया जाधा तर वरकिंग एरिया है इसलिए मैं यहाँ पर जादा मौझूद रहता हूँ वैसे मुझे अच्छा लगता है यहाँ प्याना और जब भी इस जगह पे आप आएं आप खुद महसूस करेंगे कि आपको कुछ अलग महशूस हो रहा है कुछ सक्ती मिल रही है अंदर से तो जब भी समय मिले अगर दिल्ली के आसपास के लोग जरूर आएं, मैं तो अपनी मिटिंग्स भी करता हूं, दिल्ली के टीम की जो मिटिंग्स होती है यही वो जगह है, यहां पर बैठता हूं यहां मिटिंग करता हूं और यहां से एक नया जोश, नया उमंग नया काम करने का एक जजबा मिलता है और यहां की मिटिंग के बाद ही मैं फिर नजा प्रोटेस्ट के लिए निकल पड़ता हूँ आप लोग भी आईए कभी गुमते हैं साथ में देखते हैं यह जो देश का दिल यह जो देश का वो जगह जहां से आप देख सकते हैं कि सारी सक्ती यहीं पे है यह पीछे जो पार्लामिंट दिख रहा है मेरे पीछे सारे सांसवधियां बैठते हैं सारे मिनिस्टर, प्रधान मंतरी, शब लोग हैं इसके बगल में मैं आपको दिखाऊँ देखें मेरे पीछे यह जो जगह है यह प्रधान मंतरी का ओफिस, रच्छा मंतरी, फाइनिस मिनिस्टरी उसके पीछे थोड़ा जाएंगे तो वहाँ पे राश्पती बहों ने यानि कि सब लोग यहीं पे हैं तो यह वो जगह है जहां से ऐसा लगता है कि हमें भी कुछ करना चाहिए हमें भी करना चाहिए, हमें भी कुछ सोचना चाहिए घर बैठे कब तक काम करेंगे घर बैठके मिलेगा नहीं मिलेगा मैं थोड़ा सा थोड़ा सा अलग सोचता हूँ मेरा ते मानना है कि घर से निकलिए और कुछ करिए जाहिंद